रेविडी कल्चर वालों को लगता है कि चंता जनार्चन को मुप्त की रेविडी बाट कर उन्हें खरीद लेंगे दिली के गरीबों के बچ्चे मिडल क्लास के बच्चों को मैं सरकारी स्कोलों में शानदार शिक्षा दे रहा हूं लेकिन फ्री में शिक्षा दे रहा हूं लोगों से पूछना चाहता हूं कि क्या मैं फ्री की रेवडिया बात रहा हूं या देश की नीव रख रहा हूं मुझ पर आरोप लगाये जा रहे हैं कि केजरी वाल फ्री के रेवडिया बाट रहा है किजरी वाल फ्री बीज दे रहा है मुझे भद्धी बद्धी गालियां दी जा रही है मेरा मजाक उड़ाया जा रहा है आज मैं देश के लोगों से पूछना चाहता हूं कि मैं क्या गलत कर रहा हूं दिल्ली के गरीबों के बच्चे मिडल क्लास के बच्चों को मैं सरकारी स्कूलों में शांदार शिक्षा दे रहा हूं लेकिन फ्री में शिक्षा दे रहा हूं मैं लोगों से पूछना चाता हूं कि क्या मैं फ्री की रेवडियां बाट रहा हूं या देश की नीव रख रहा हूं दिल्ली के सरकारी स्कूलों में 18 लाक बच्चे पढ़ते हैं इन 18 लाक बच्चों का भविश अंदकार में था अभी तक हमारी सरकार बनी थी उसके पहले जैसे देश भर में सरकारी स्कूलों का बेडा गर्क है देश भर में सरकारी स्कूलों की बुरी हालत है वैसी दिल्ली के सरकारी स्कूलों के हालत थी पढ़ाई होती नहीं थी सरकारी सारे स्कूल टूटे फूटे पड़े थे दिवारें टूटे हुई थी छटें चूरे थी ब्लैक बोर्ड थानी डेस्क नहीं थे नीचे बैठे रहते थे बच्चे उनके कोई पढ़ाई नहीं होती थी अठारा लाख बच्चों का भविष बर्बाद था आज अगर हमने इन अठारा लाख बच्चों का भविष अच्छा कर दिया अगर मैं इन बच्चों को अच्छी शांदार शिक्षा दे रहा हूं लेकिन फ्री में दे रहा हूं तो मैं क्या गुना कर रहा हूं कि कि सरकारी स्कूलों में पहली बार आजादी के बाद से पहली बार ,'75 साल में पहली बार । निन निान्व्य प्रतिशत से ज़्यादा नतीजे आए हैं मैं अगर अपनी बढ़ाईा कुद करूं तो कहा जाएगा कि केज़्रिवार्च कुद बढ़ाई स्कूलों में भर्तियों में यह कोई छोटी बात नहीं है आज गरीबों के बच्चे आयटी के अंदर कंप्यूटर मेकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई पढ़ रहें नीट के पेपर पास करके डॉक्टरी की पढ़ाई पढ़ रहें एक लड़का है गगन उसके पिताजी कार्डबोर्ड बनाने गत्य के डिब्बे बनाने की फैक्टरी में मजदूरी का काम करते हैं करोना में वो नौकरी भी छुट गए 15,000 रुपे महीने कमाया करते थे आज गगन का एडमेशन आईटी धनबाद में कंप्यूटर इंजीनिरिंग में हुआ है उससे पूछ के देखिए कि क्या केजरीवाल फ्री की रेवडिया बाट रहा है या देश का भविश्य बना रहा है ऐसी हजारों बच्चे हैं जिनका भविश्य आज सुनेरा किया हम यह का म में स्अफ तालिस में हो जाना च vue है था का म मुनिस सुंप पचास में हो जाना ठचिया था जो आज हम कर रहे हैं अज हम लोग देश की नीव रख रहे हैं यह रेवडिटी नही सिर्टी नीव के में एक एक इंत रही है हूँ और दिल्ली के सरकारी एस्पताल अन्य शोड़ कर दिये डिल्ली में शांदर महला क्लिनिक बना दिये जिनकी चर्चा पूरी दुनिया में हो रही पूरी दुनिया के अंदर दिल्ली एक वो चुनिंदा शहर है जहां पे दिल्ली की दो करोड जनसंख्या एक एक आदमी का इलाज मुफ्त है एक एक आदमी का दो करोड लोग रहते हैं दिल्ली में एक एक आदमी का इलाज मुफ्त है चाहिए वो गरीब हो चाहिए अमीर हो हम यह नहीं पूछते कि कौन सी जातका कौन सी धरमका है अमीर है गरीब है आदमी है औरत है चोटा है बड़ा है जो भी आदमी है हर एक का इलाज मुफ्त है है कि तीस लाख चालाड पैसा लाक रुपए का भी अगर उसका प्रिशन का खर्चा आएगा उसकी सारी दवाईयान उसके सारे टेस्क्रण सब कुछ उसका मुफ्त होता है सारे महल्ला क्लिनिक्स के अंदर उनका इलाज मुफत होता है क्या मैं ये फ्री की रिवड़ी यहां बाट रहा हूं आज डिल्ली के अंदर अगर किसी का एक्सिडेंट हो जाए हमने एक फरिष्टे स्कीम बनाई अगर किसी का एक्सिडेंट हो जाए तो उसको हमने कहा है कि उसको नियरस्ट अस्पताल में ले जाए आसपास जो भी अस्पताल हो चाहे कितना भी महंगा अस्पताल क्यों ना उसे उठा के ये नी सोचना कि कभी मेरे उसे नियरस्ट अस्पताल में ले जाए उस आदमी को ठीक करने का सारा खर्चा दिली सरकार द रहते हैं अपने घर से निकले मार्केट के लिए रस्ते में एक्सिडेंट हो गया भगवान की कृपा थी कि उदर से अंतुल कोहली जी गुजर रहे थे उन्होंने उनको उठाया और वो उनको अस्पताल ले गए उस छोटे अस्पताल ने उनको फोटिस में रेफर कर दिया क् चोट बड़ी गहरी थी फोटिस अस्पताल में उनका पांच लाख रुपे का खर्चा आया सारा खर्चा दिली सरकार ने दिया तेरा हजार से जादा लोगों की जान बचा चुके हैं अवी तक हम इन तेरा हजार लोगों के परिवार वालों से पूछे कि क्या केजरिवाल फ्री की रेवडियां बाट रहा है या पुन्य का का काम कर रहा है धर्म का का काम कर रहा है आज दिल्ली के एक एक परिवार को हम फ्री बिजली दे रहे हैं 200 यूनिट बिजली फ्री दे रहे हैं पंजाब में हमने 300 यूनिट बिजली फ्री देनी चालू किया यह कहते हैं के इसलिवाल फ्री में बिजली क्यों दे रहा है मैं इनसे पूछना चाहता हूं तुम्हारे मं सब्सक्राइब करेंदों को चार-चार-वाच हजार यूनित तुम लोगों को चार-चार-वाच-छार यूनित बिजळी फ्री मिलते है तब ठीक है लेकिन गरीब जनता को अगर मैंने दोसो यूनित तीनस remission बिज़ी वटेती सो तुम्में तकलीफ होती है आज दिल्ली के अंदर हमने फ्री में लोगों को योगा कराना चलू इसांत्रा लोग दिल्ली में हम उनको फ्री में टीचर भेज़ते हैं रोग सुभए फ्री में जगने लोगों को को योगा कराने जाते हैं हमने दिल्ली में सब की दवाईयां सब कुछ free कर दिया test free कर दिये ilaj free कर दिया लेकिन हमारा मकसद है कि कोई बीमारी नहीं पढ़ना चाहिए उनको योगा सिखाते हैं सत्रह हजार लोगों को योगा सिखा रहे हैं डेली free में योगा टीचर भेज रहे हैं बताईए क्या गलत कर रहे हैं आज मैं दिल्ली में हजारों लोगों को फ्री में यात्रा करा चुका हजारों बुजुर्गों को लगबग 45,000 से ज्यादा बुजुर्ग तीर्थ्यात्रा कर चुके हैं अयोध्या जी गए हर्द्वार इशिकेश गए मत् पुन्य होता है और यह लोग कह रहे हैं कि यह लोग मुझे गालियां दे रहे हैं कह रहे हैं कि आज महिलाओं को हम दिल्ली में फ्री में ट्रांसपोर्ट फ्री में उनको हम बसों में ट्रांसपोर्ट दे रहे हैं मेरा क्या कसूर है जो लोग मेरे को गालियां दे रहे हैं उन्होंने हजारों करोड़ रुपए खर्च करके लिए अपने लिए प्राइवेट प्लेन खरीदा है हजारों करोड़ रुपए खर्च करके अपने लिए शांदार हवाईजाज खरीदे हैं उन्होंने केजरिवाल अपने लिए हवाईजाज नहीं खरीदता केजरिवाल ज्चिरिवाल क्या गलत कर रहा है? पड़ा लिखाऊं मैं. इंजीनिरिंग में डिग्री करी है, मैंने एकाउंटिंग की बी पढ़ाई करी है, कानून की बी पढ़ाई करी है और असली डिग्री है मेरी डिग्री भी फरजी नहीं है. सब कुछ समझता हूं आज इतनी चीजे फ्री करने के बाद भी दिल्ली का बजट फाइदे में चल रहा है यह मैं नहीं कह रहा है अभी थोड़े दिन पहले सीएजी की रिपोर्ट आई है और सीएजी की रिपोर्ट ने कहा है कि 2015 के बाद से जब से केजरिवाल की सरकार आई ह तब से दिल्ली का बजट नफे में चलने लगा उसके पहले गाटे में चलता था तो बजट भी नफे में चल रहा है कोई नया टैक्स नहीं बढ़ाया ब्रश्टा चार खतम कर दिया ब्रश्टा चार खतम करके जो इतनी सारी इतना पैसा बचाओ से अगर अब मेरे अपने लोगों कि मैंने इतनी सहूलियत देदी तो बताइए मैंने क्या गलत किया मैं बताता हूँ आपको फ्री की रेवडी क्या होती है और मैं बताता हूँ आपको इस देश में फ्री की रेवडी कौन बांट रहा है एक कंपनी है बहुत बड़ी उस कंपणीने लोन लिया कई बैंकों से खा गए वो लोन बैंक दिवालिया हो गए और उस कंपणीने एक राजनेतिक पार्टी को चंदा दे दिया कुछ चंद करोड रुपए का और उस कंपणी के खिलाफ सरकार ने कोई एक्शन नी लिया यह फ्री की रेवड़ी है जब आप अपने दोस्तों के हजारों हजारों करोड रुपए के लोन फ्री में माफ कर देते हैं यह फ्री की रेवड़ी है जब आप विदेशों की अत्रह में जाते हैं और विदेशों की अत्रह के बहाने आप अपने चंद दोस्तों के लिए ठेक लेते हैं विदेशी सरकारों से, ये फ्री की रेवड़ी है, आज देश में दो किस्म की राजनीती चल रही है, एक इमानदार राजनीती, एक भ्रष्टाचारी राजनीती, इमानदार राजनीती वो है जो आज आम आदमी पार्टी कर रही है, हम एक एक चीज में पैसा बचा अब आद आते हैं त informações भूपंति हो सकते हैं कि पैसा बचाके हम जनता को सारी सुविधाइक दे रहे नहीं है और दूसरी भष्टाचारी ओंकि द्यूत है बड़े मंतरी और ऐक्ञारइब और अका ने थी कि मत्र are शायातों हैं हई वह та मेरे नमेको को सब्स believer 58 ओए जनता को सुविधाई नहीं देंगे, अपने मंत्रियों को सुविधाई देते हैं, अपने दोस्तों को ठेके बाटते हैं, यह भ्रष्टाचार की राजनिति है, आज जनता को तै करना है, देश को आज मैं पूछना चाहता हूं, जनता को तै करना है, इमानदारी की राजनिति कि पाड़ान की चेह कि भुष्टा-चार की राजनी की चाहते है कि मैं भारत को नूमबर वन बनाना चाहता हूं मेरी जंदेकी का एक or आजी मकसद भगवान से प्रकारत्ण गेज़ा तक मैं जिंदा हूं क्यों रहा भी हम आगे क्यों नहीं गए हम दुनिया का नंबर वन देश क्यों नहीं बने हमारे में क्या कमी है भगवान ने सब कुछ दे रखा है में पहाड नदियां तरह तरह की जड़ी बूटियां फसलें समुद्रतर सब कुछ दे रखा भगवान ने भारत के लोग इतने intelligent फिरवी हम number one क्यों नहीं बन रहे हैं तो हमारा मकसद दुन्या दुन्या कर नंबर वन देश बनानाना मौ आप आधी के अंदर में i4 की शिक्षा दे रहाieso है है दो है बच्चों को अच्छी हििक्षा दे रहा दे रहा हैrich Mayak wie दो गोच को अच्छा- ultrono देश के एक एक व्यक्ति को हम अच्छा इलाज देंगे, फ्री का इलाज देंगे, शांदार इलाज देंगे, इस से देश की नीव रखी जाएगी, ये काम 1947 में, 1950 में हो जाना चाहिए था, और जब तक हम अपने देश की नीव नहीं रखेंगे, जब तक हमारी नीव मजबू की जरूट पड़ेगे. नमाश्क्राइब.